ओम श्री गणेशाय नमः। My dear friends, तो आज हम एक नई रीडिंग लेके आए हैं जो कि होगी current feelings of your partner की। देखेंगे अगले एक हफ्ते आपके पार्टनर की क्या Current Feelings हैं, क्या वो फील करते हैं, उनकी ट्रू फीलिंग्स, उनकी इंटेंशंस, उनके नेक्स्ट एक्शन। तो आज का टॉपिक होगा ये। सबसे पहले मैं जितने भी लोग आज पहली बार मेरे इस चैनल से जुड़े हैं मैं उनको welcome करना चाहती हूँ। Friends, I request you to please subscribe to my channel अगर आज आप पहली बार आए हैं, और अगर आगे भी आप मेरी वीडियोस देखना चाहते हैं तो नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए। नेक्स्ट, ये एक जनरल रीडिंग है। आप इस रीडिंग को बिल्कुल भी अपने ऊपर फोर्स मत कीजिएगा कि मेरा पार्टनर तो ऐसा नहीं ऐसा करता ऐसा। देखिए, ये एक जनरल रीडिंग है, पूरी राशि की रीडिंग होती है, तो ज़बरदस्ती कोई भी चीज़ खुद पर डालने की ज़रूरत नहीं है। हो सकता है वो आपसे मैच करे, हो सकता है वो आपसे ना करे, तो इसलिए लाइट मोड में इन रीडिंग्स को देखिए। हाँ, अगर आपको पर्सनल रीडिंग चाहिए तो नंबर ऊपर मेंशन्ड है, उसके हिसाब से आप अपनी रीडिंग ले सकते हैं और रीडिंग करवा सकते हैं। व्हाट्सएप करिएगा, डायरेक्ट कॉल मत करिएगा, क्योंकि मैं दूसरी रीडिंग में होती हूँ तो मैं फ़ोन नहीं उठा पाती, और शायद आप लोगों को लगता है कि मैम तो हमारा फ़ोन ही नहीं उठा रही। भाई देखिए, मैं दूसरी रीडिंग में हूँ, मैं कैसे उठा लूँ एकदम से। सो आप थोड़ा सा अंडरस्टैंड करिए इन चीज़ों को। डायरेक्ट व्हाट्सएप करिए, मैं व्हाट्सएप पर ही होती हूँ। हो सकता है इमीडिएटली ना रिप्लाई करूँ, 5-10 मिनट, 1 घंटा, 2 घंटे के अंदर रिप्लाई कर दूँ, बट मैं ही करूँगी। मेरा नंबर कोई हैंडल नहीं करता, I am the only one. ठीक है। सो अब जल्दी से ये बातें क्लियर करने के बाद अब हम रीडिंग को स्टार्ट करते हैं friends. All right, so my dear Cancer राशि यानी कि कर्क राशि, आइए देखते हैं कि आपके पार्टनर की Current Feelings क्या हैं, क्या वो सोचते हैं, क्या चल रहा है उनके माइंड में। सो उनकी Current Feelings एंड then उनके इस रिश्ते को लेके इंटेंट देखेंगे, एंड then finally हम उनके नेक्स्ट एक्शन देखेंगे। सो सबसे पहला the sun, beautiful card, Five of Swords, the Chariot, Ace of Pentacles and Knight of Swords. So Cancer राशि, आपके पार्टनर की Current Feelings ये हैं कि वो इस रिश्ते को लेके पॉजिटिव हैं, वो इस रिश्ते में हैप्पीनेस देखते हैं, वो इस रिश्ते में हर वो पॉसिबल चीज़ देखते हैं जो होनी चाहिए। बट यहीं पर एक बात आती है कि फिर क्या प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम ये है कि आप दोनों एक दूसरे को समझ नहीं पा रहे, आप दोनों एक दूसरे से बेतुकी बातों पे लड़ते हो, बहस करते हो, एक दूसरे को समझ नहीं रहे, ईगो क्लैशेस करते हो, झगड़े कर रहे हो, एक दूसरे के साथ अपनी कंपैटिबिलिटी को हिट कर रखा है आपने, एक दूसरे को पता नहीं, आप लोग पहले शायद ऐसे नहीं होगे, बट अभी इंस्टेड ऑफ ऑल this, चाहे आपके पार्टनर कितने भी फ्रस्ट्रेटेड हैं, कितने भी परेशान हैं, आपके पार्टनर चाहते हैं कि आप और वो आगे बढ़ें, रिलेशनशिप को संभालें, ठीक करें, अपनी गलतियों को आप भी समझें, अपनी गलतियों को वो भी समझें, कुछ ऐसा करें जिसमें आप दोनों अपने रिलेशनशिप को एक बेटर लेवल पे फिर से लेके जाएं। तो यानी आपके पार्टनर पॉजिटिव हैं, बट वो तंग आ चुके हैं इन लड़ाई झगड़ों से और इन स्ट्रेस वाली बातों से। सो ये चीज़ें आपको देखनी होंगी कि कहीं बार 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 तो नहीं सेम पैटर्न मेरी लाइफ में चल रहा। इंटेंट, इस रिश्ते को लेके उनकी नीयत, Queen of Cups, Two of Swords and Four of Swords. देखिए, इस रिश्ते में उन्हें ऐसा लगता है कि वो बहुत ज़्यादा आपको प्यार करते हैं, आप भी, आपके और उनके बीच में बहुत लव है, सिचुएशन में प्यार है, बट इतना झगड़ा हो जाता है, इतना कन्फ्यूजन क्रिएट हो जाता है, इतना मेस क्रिएट हो जाता है, उसके बाद उन्हें लगता है कि मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा, एंड then वो फाइनली सरेंडर कर देते हैं डिवाइन को। तो उनकी माइंड में ना कुछ इस तरीके की चीज़ें चलती रहती हैं कि मुझे भी अल्टीमेटली क्या करना है, क्या सोचना है, मैं ये करूँ, मैं इसका साथ दूँ, मैं उसका साथ दूँ, मैं इसकी सुनूँ, मैं उसकी सुनूँ। तो बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन रहता है उनके माइंड में, और बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन के बाद जब उन्हें कुछ समझ में नहीं आता तो वो ऊपर वाले पे छोड़ देते हैं। सो आपको मैं यही कहूँगी कि आप भी इनकी प्रॉब्लम्स को समझें, आप भी देखें कि क्या ऐसी ये चीज़ें कर रहे हैं, क्या गलतियाँ आपसे भी हो रही हैं, क्या आप कुछ संभाल सकते हैं या आप कोई एफर्ट लगा सकते हैं, आप अपनी तरफ से क्या वो चीज़ें कर सकते हैं जिससे कि आप दोनों का रिश्ता बेटर हो, ना कि उलझ जाए। ठीक है, सो ये मुझे उनकी करंट फीलिंग्स एंड इंटेंट नज़र आ रहा है। अगर ये आपसे कम बोल रहे हैं या जो भी है, तो क्या ये कोई एक्शन लेंगे आपके लिए? हम दूसरे डेक से कार्ड्स निकालते हैं, दूसरा डेक यूज़ करेंगे इसके लिए और देखेंगे कि क्या ये आपको कुछ कहने वाले हैं या करने वाले हैं, या एग्जैक्टली इनकी एक्शंस क्या दिख रहे हैं इस रिश्ते को लेके। सबसे पहला 3 of Cups, 8 of Wands, 7 of Cups and देखिए बहुत पॉजिटिव रीडिंग आई है कर्क राशि आपकी, और ज़रा सी भी आपके पार्टनर के माइंड में, उसके दिल में, उसकी फीलिंग्स में प्रॉब्लम नहीं है, आप ही शायद उसे समझ नहीं पा रहे। मैंने हमेशा देखा मोस्टली कर्क राशि वालों को बहुत अच्छा पार्टनर मिलता है, I don't know क्यों, बट ये आपके अच्छे गुड कर्माज ही हैं।
आपका पार्टनर चाहता है आपके साथ मिलकर खुशी से जीवन को जीना, लाइफ में एंजॉय करना, आपको कम्युनिकेट करना, हर वो पॉसिबल रास्ते से आपको मनाना और आपके साथ इस रिश्ते में आगे बढ़ना और मेहनत करना। मतलब मैंने इतनी रीडिंग करी है आज, एक भी पॉजिटिव रीडिंग नहीं आई किसी भी साइन की जितनी कैंसर राशि की आई है। एंड मोस्टली आती है आपकी positive reading. So I just want to congratulate you कि आप इतने ब्लेस्ड हैं कि भगवान ने आपको इतने अच्छे पर्सन के साथ, जिसके भी साथ ये रेजोनेट हो रही है, बहुत अच्छी रीडिंग आई है। ये पर्सन आपके लिए जेन्युइन है और आपको अपना लाइफ का आपका बेस्ट टाइम देना चाहता है। ठीक है, नेक्स्ट हम देखते हैं आपको क्या करना चाहिए। What should you do divine की तरफ से। डिवाइन आपको क्या गाइडेंस देते हैं इस रिश्ते में आगे बढ़ने के लिए। What should you do Cancer राशि। सबसे पहला, डिस्कवर your true self. देखिए, खुद को पहले जाने। ऐसा तो नहीं है कि आप अपने पार्टनर में ही कमियां निकाले जा रहे हैं और ईगो क्लैशेस में फंसे जा रहे हैं, आप खुद को ही नहीं समझ पा रहे। तो पहले खुद को जानेंगे तभी दूसरों को जान पाएंगे। शांति से बैठें, डिस्कवर करें, आत्मबोध करें, ठीक है, रिलैक्स करें, मेडिटेशन अगर कर सकते हैं, नहीं तो 5-10 मिनट सिर्फ आंखें बंद करके अपना आपको जानने की कोशिश करें और रियलाइजेशन करें, एनालिसिस करें अपने लिए। अगला है लॉ ऑफ कर्मा। तो कहीं ना कहीं लॉ ऑफ कर्मा का कार्ड आ रहा है, तो कुछ आपने ऐसी चीज़ें करी हैं जिसकी वजह से आज ये सारी प्रॉब्लम्स, ये सारी बातें आपके सामने आ रही हैं। सो आप अपने कर्मास पर चेक रखें, अपनी एफर्ट्स को, अपने मेहनत को देखें कि आप कर भी रहे हैं इस रिश्ते में या आपकी तरफ से ही गड़बड़ हो रही है। एंड गुड फॉर्चून का कार्ड आया है, यानी कि आपको डिवाइन ब्लेस कर रहे हैं, आपको आने वाला समय जो है वो आपकी किस्मत को खोल देगा, संवारेगा, आपको सही रास्ते दिखाएगा, आपको आगे की तरफ बढ़ने के लिए प्रेरित कर रहा है। और आपको अपने आप को समझना होगा कि आप कहाँ कहाँ गलतियाँ कर रहे हैं कैंसर राशि, ठीक है, और किस तरह से आप इस पूरे कहानी को, इस सिचुएशन को, इस रिश्ते को संभाल सकते हैं, ये आपके ऊपर है, ठीक है। So my dear Cancer, I hope friends कि आपको बहुत क्लैरिटी मिली हो इस रीडिंग से और आप वो चीज़ें करेंगे जो आपको करनी चाहिए। और रीडिंग पसंद आई हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर किसी को पर्सनल रीडिंग चाहिए हो तो वो मुझे कांटेक्ट कर सकता है, नंबर ऊपर मेंशन है। सो अभी के लिए बाय फ्रेंड्स।